स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये Super Smash T20 का सोलहवां match Canterbury Kings versus Auckland Aces की टीम के बीच में खेला जाएगा। इस मैच के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको यहाँ पे सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों अपने डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच सात जनवरी सुबह साढ़े आठ बजे से Hagley Oval Christchurch में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें टी ट्वेंटी का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी मैं आपको टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं pitch report से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल बैटिंग के लिए ये एक अच्छा विकेट रहता है। इसके अलावा एवरेज स्कोर यहाँ का एक सौ उनसठ करा है और यहाँ पर दोस्तों जो विकेट मिलते हैं वो स्पिनर से ज़्यादा पेसर्स को मिलते हैं। तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब दोस्तों इस वेन्यू के बारे में हम लोग थोड़ा सा और जानें तो टोटल टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के यहाँ पे अभी तक अड़तीस मैच खेले गए हैं, जिसमें से अठारह बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, उन्नीस बार यहाँ पे चेसिंग करने वाली टीम जीती और एक मैच टाई रहा। यानी कि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बैटिंग फर्स्ट और सेकंड में कोई खास अंतर यहाँ पे रहा नहीं है। अब हम लोग यहाँ पे स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो जो यहाँ पे अड़तीस मैच खेले गए हैं उसमें से बारह बार यहाँ पे एक सौ पचास के बिलो स्कोर रहा है, चौदह बार एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में स्कोर गया है, नौ बार एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में रहा है और तीन बार यहाँ पे एक सौ नब्बे के पार भी स्कोर जा चुका है। तो इस तरह से यहाँ पे स्कोरिंग हुई है। तो इस मैच में भी आप लोग यहाँ पे एक सौ सत्तर के आसपास यहाँ पे स्कोर मान के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पेस वर्सेस स्पिन की बात करें तो जो लास्ट पाँच टी ट्वेंटी के मैच इस वेन्यू पर खेले गए हैं, अगर आप लोग उनमें देखोगे तो यहाँ पे छत्तीस विकेट पेसर्स ने निकाले, वहीं पंद्रह विकेट स्पिनर को मिले। तो आप यहाँ पे देख के समझ सकते हो स्पिन और पेस में कितना यहाँ पे डिफरेंस रहा है। तो दोस्तों अब हमने यहाँ पे पिच के बारे में जान लिया। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं पहले कैंटरबरी किंग्स की टीम के बारे में। तो दोस्तों कैंटरबरी की टीम की बात करें तो कैंटरबरी की टीम ने इस सीरीज में अभी तक टोटल पाँच मैच खेले हैं, जिसमें से दो जीते हैं, एक हारा और दो मैच इनके not result रहे। तो ये इनका अभी तक का परफॉर्मेंस रहा है। अब हम लोग यहाँ पे कैंटरबरी किंग्स की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानेंगे। तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे बात करें चैड बॉब्स की। प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, ओवरऑल देखोगे अट्ठाईस का एवरेज रखते हैं और Super Smash में इनका परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा रहता है। हालांकि इस सीरीज में कुछ खास अभी तक नहीं कर पाए हैं, पर दोस्तों प्लेयर अच्छे हैं, जिस दिन चलेंगे आपको अच्छा खासा परफॉर्म करके दे जाएंगे। तो रिस्क लेना चाहो तो स्मॉल लीग की टीम में भी इनको ट्राई करके चल सकते हो। हेनरी निकोलस की बात करें, ओवरऑल अच्छे खिलाड़ी है, तीस का एवरेज और इस सीरीज में दो मैच खेले, दोनों में इनका ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है। लास्ट में तो फिफ्टी नाइन रन की इनकी पारी रही थी। कॉली मकोंची की बात करें, अपनी टीम के कैप्टन है, आपको दो ओवर देते हैं, वन डाउन पे बैटिंग देते हैं, पिक आप लोग इनको भी करके चल सकते हो। ओवरऑल देखोगे इक्कीस का एवरेज रखते हैं, सतानवे मैच में छप्पन विकेट है। तो ये इनका स्टार्ट है, आप लोग यहाँ पे इनका रिसेंट भी देख के चल सकते हो। डेरिल मिचेल की दोस्तों बात करें, मस्ट पिक रहेंगे, टू डाउन पे आपको बैटिंग देंगे और यहाँ पे ये बॉलिंग भी करा सकते हैं। ओवरऑल इनका देखोगे एक सौ छियासी मैच में चार हज़ार से ज़्यादा रन हैं, इकतीस का एवरेज है, छिहत्तर विकेट है। तो बॉलिंग का कंफर्म नहीं रहेगा, हालांकि बैटिंग से आपको अच्छा करके दे सकते हैं। टॉम लाथम की बात करें, विकेट कीपर बल्लेबाज है, लेफ्टी बैटर है। ओवरऑल देखोगे उनतीस का एवरेज रखते हैं, अच्छे खिलाड़ी हैं, इनके बारे में बताने की जरूरत है नहीं, न्यूजीलैंड के लिए भी खेलते हैं, आपको पता ही होगा। तो एक अच्छे खिलाड़ी हैं, इनको आप लोग पिक करके चल सकते हो। हालांकि फर्स्ट बैटिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। माइकल रिपन की बात करें, आपको चार चार ओवर देते हैं, अच्छी हिटिंग कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर, अपनी टीम में लेके जरूर चलना। बाकी यहाँ पे जैकरे फॉल्केस की बात करें, राइटी बैटर है, राइटर मीडियम बॉलिंग कराते हैं, फर्स्ट बॉलिंग में डेथ में आते हैं और थोड़ी बहुत ये बैटिंग भी कर लेते हैं, अच्छे प्लेयर हैं। बाकी इस सोड़ी की बात करें, दो सौ इक्यावन मैच में दो सौ पचासी विकेट है, स्क्वाड में है, खेलेंगे, इंपॉर्टेंट है। माइकल रई की बात करें, राइटर मीडियम फास्ट बॉलिंग कराते हैं, बत्तीस मैच में उनतालीस विकेट अपने टी ट्वेंटी करियर्स में निकाल चुके हैं। इस सीरीज में देखोगे तो एक विकेट चार ओवर, दो विकेट चार ओवर, जीरो प्लस एक विकेट चार ओवर, तो लगातार विकेट निकाल रहे हैं, एक एक यहाँ पे विकेट मिला है। बाकी यहाँ पे देखोगे तीन मैच में चार विकेट अभी तक ले चुके हैं। फर्स्ट बॉलिंग में डेथ में भी आते हैं, तो ये चीज़ आप यहाँ पे देख के चलना। मैट हेनरी की बात करें, एक सौ तेईस मैच खेले, एक सौ चवालीस विकेट है, अच्छे बॉलर हैं। विलियम और रूर्क का देखोगे तेरह मैच में बारह विकेट और इस सीरीज में यहाँ पे दो मैच खेले जिसमें दो विकेट निकाले, लास्ट में विकेट लेस रहे थे, उससे पहले दो विकेट निकाले थे, तो इनका भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अब इनके अलावा दोस्तों बेंच प्लेयर की बात करें तो इनके अलावा यहाँ पे मिचेल है, ये स्क्वाड में है, अगर खेलेंगे तो यही खेल सकते हैं, बाकी इनके भी चांसेस कम है, अगर खेलेंगे तो फिर भी यही खेलेंगे। बाकी इनके अलावा जो आपको नीचे ऑप्शन दिख रहे हैं इनमें से कोई नहीं खेलने वाला, तो इन पर अभी हम लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं इनके स्टार्टिंग ओवर और डेथ ओवर्स के बॉलर के बारे में। तो दोस्तों इनकी तरफ से आपको स्टार्टिंग में मैट हेनरी, विलियम और रूर्क और यहाँ पे माइकल रई, ये आपको स्टार्टिंग में बॉलिंग करते हुए देखेंगे। डेथ ओवर में मैट हेनरी, माइकल रई और जैकरी फॉल्केस, ये आपको डेथ में दिखने वाले हैं, तो आप यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग बात करते हैं ऑकलैंड एसेस की टीम के बारे में। तो दोस्तों ऑकलैंड की टीम की बात करें तो ऑकलैंड की टीम ने इस सीरीज में अभी तक पाँच मैच खेले हैं, दो जीते हैं, एक इनका लॉस मतलब एक आ रहा है और दो मैच नॉट रिजल्ट रहा है, तो ये इनका अभी तक का परफॉर्मेंस रहा है। अब हम लोग यहाँ पे ऑकलैंड की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्स के बारे में जानेंगे, तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को पूरा देखना। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बात करें फिन अल्लन की, टी ट्वेंटी के काफ़ी अच्छे खिलाड़ी हैं, अट्ठाईस का एवरेज रखते हैं, अटैकिंग खेलना पसंद करते हैं और इस सीरीज में भी देखोगे तो दोनों मैच में अच्छा खासा इनका परफॉर्मेंस रहा है। इंपॉर्टेंट रहेंगे, ओपनिंग करते हैं, इंपॉर्टेंट है। मार्टिन गप्टिल का दोस्तों देखोगे इनका भी रिसेंट में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, यानी कि इस सीरीज में काफ़ी अच्छा किया है। लास्ट में पचासी नॉट आउट बनाई, उससे पहले सात सैंतालीस, तो एक मैच में फ्लॉप रहे, दो दो बाकी के दो मैच में अच्छा खासा इनका परफॉर्मेंस रहा और बड़े बल्लेबाज हैं, इनके बारे में भी बताने की जरूरत आपको है नहीं। बाकी यहाँ पे मार्क चपमान की बात करें, ओवरऑल देखोगे सत्ताईस का एवरेज रखते हैं, एक सौ उनतालीस मैच में बाईस विकेट भी है, पार्ट टाइम बॉलिंग भी करा लेते हैं। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे चपमान ने लास्ट मैच में तीन ओवर की बॉलिंग भी कराई थी, इनको विकेट नहीं मिला था, तो ये आपको बॉलिंग भी करते हुए देखेंगे, प्लस बैटिंग तो अच्छी करते ही हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपके सीवीसी के भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। रॉबर्ट और डोनेल की बात करें, अपनी टीम के कैप्टन है, अच्छे खिलाड़ी है टी ट्वेंटी के, ओवरऑल सैंतीस का एवरेज रखते हैं। इस सीरीज में देखोगे लास्ट में यहाँ पे जीरो पर गए, उससे पहले पैंतीस और चौवन में स्कोर रहा है, तो ओवरऑल ये भी काफ़ी अच्छे खिलाड़ी है। सैन सोलिया की बात करें, इनका रिसेंट उतना अच्छा नहीं है, हालांकि दोस्तों प्लेयर ये भी अच्छे हैं, जीएल की टीम में जरूर ट्राई करना, क्योंकि स्मॉल लीग में लेना अब इनको थोड़ा सा रिस्की रहेगा, ओवर भी यहाँ पे उतने ज़्यादा इनको मिल नहीं रहा है, ओवर भी कट रहे हैं और बैटिंग भी अब इनकी थोड़ी सी नीचे आने वाली है, तो आपके जीएल के पिक रहेंगे, जीएल में ट्राई कर सकते हो। इनके अलावा दोस्तों यहाँ पे कैम फ्लेचर विकेट कीपर बल्लेबाज है, राइटी बैटर है, ओवरऑल देखोगे चौंतीस का एवरेज रखते हैं। इस सीरीज में यहाँ पे बारह एक चौबीस इस तरह में इनका स्कोर रहा है। हिटर काफ़ी अच्छे हैं, हालांकि बैटिंग इनकी भी यहाँ पे नीचे आती है। रियान हैरिसन की बात करें, राइटी बैटर है, राइट मीडियम बॉलिंग कराते हैं। दो मैच यहाँ पे मतलब इस सीरीज से पहले इन्होंने टी ट्वेंटी के खेले हैं जिसमें सात रन है, जीरो विकेट। और इस सीरीज में भी देखोगे तो कोई खास इनका परफॉर्मेंस है नहीं, तो इनको जीएल में ही रोटेट करना। बाकी अगर आप इनका लिस्ट ए का देखोगे तो लिस्ट ए में इन्होंने फिर भी ठीक ठाक किया है, पर टी ट्वेंटी में अभी तक उतना अच्छा नहीं कर पाया, तो जीएल में ही ट्राई करना, स्मॉल लीग के उतने अच्छे नहीं रहेंगे। डेनरू फंस की दोस्तों बात करें, सोलह मैच में पैंसठ रन पंद्रह विकेट, और इस सीरीज में भी देखोगे लगातार विकेट निकाल रहे हैं, काफी अच्छा परफॉर्मेंस भी रहा है, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। और फर्स्ट बॉलिंग में और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं क्योंकि डेथ में भी आ जाते हैं, इस वजह से इंपॉर्टेंट है। लुइस डेलपोर्ट की बात करें, तेईस मैच में बाईस विकेट, और इनका भी इस सीरीज में काफ़ी गजब का परफॉर्मेंस है। तीन मैच में सात विकेट निकाल चुके हैं, तो लगातार विकेट निकाल रहे हैं, पिक करके चल सकते हो। लिस्टर की बात करें, ये दोस्तों मस्ट पिक रहेंगे, तिरपन मैच में छप्पन विकेट है, विकेट टेकर है, फर्स्ट बॉलिंग में डेथ में भी आते हैं। इस सीरीज में देखोगे तो इनका भी यहाँ पे तीन मैच में छह विकेट है, सॉरी सात विकेट है, तीन मैच में सात विकेट इन्होंने भी निकाले हैं। लॉकी फर्ग्यूसन का रिसेंट उतना अच्छा नहीं है, पर प्लेयर ये भी काफ़ी अच्छे हैं, एक सौ छत्तीस मैच में एक सौ इक्यावन विकेट अपने टी ट्वेंटी करियर में अभी तक ले चुके हैं। लास्ट मैच के लिए तीन ओवर की बॉलिंग कराई, विकेट इनको नहीं मिला, तो लॉकी फर्ग्यूसन भी आपके फर्स्ट बॉलिंग में ट्रम्प एक बन सकते हैं क्योंकि ये भी डेथ में आते हैं और अच्छे बॉलर हैं। बाकी यहाँ पे जो इनके बेंच पर बैठेंगे, यहाँ पे निकित परेरा, ये भी स्क्वाड में शामिल है। बाकी मेरे हिसाब से चांसेस शायद इनके ना के बराबर है, मुझे नहीं लग रहा खेलेंगे। बाकी खेलते हैं तो आप लोग यहाँ पे इनका देख के चल सकते हो। बाकी इनके अलावा जो भी आपको दिख रहा है इनमें से कोई नहीं खेलने वाला, तो इनके बारे में हम लोग अभी यहाँ पे बात नहीं करेंगे। तो दोस्तों इनके स्टार्टिंग ओवर की बात करें तो स्टार्टिंग में आपको यहाँ पे Ben Lister, Lockie Ferguson, Andrew Ference ये आपको स्टार्टिंग में दिखेंगे और यही आपको डेथ में दिखने वाले हैं। डेथ में भी आपको Ben Lister, Lockie Ferguson, Andrew Ference यही लोग स्टार्टिंग में कराते हैं, यही डेथ में कराते हैं। तो आप ये चीज़ यहाँ पे देख के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग दोनों टीम्स के हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम्स ने हेड टू हेड में टोटल यहाँ पे सैंतीस मैच अभी तक खेले हैं, जिसमें से तेरह कैंटरबरी की टीम ने जीते हैं, बाईस यहाँ पे ऑकलैंड की टीम ने जीते हैं, दो match not result no not result रहा है। तो हेड टू हेड में आप देखोगे तो ऑकलैंड की टीम का यहाँ पे पलड़ा थोड़ा सा ज़्यादा भारी रहा है, तो आप ये चीज़ यहाँ पे देख के चल सकते हो। तो दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं top picks by head to head, यानी कि कौन कौन से वो प्लेयर है जो हेड टू हेड में अच्छा खेलते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बात करें फिन अल्लन की, आठ मैच इन्होंने हेड टू हेड में खेले हैं, 240 रन है, 30 का एवरेज है। हेड टू हेड में इनका भी यहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस रहता है। बाकी यहाँ पे मार्टिन गप्टिल का देखोगे तेरह मैच खेले हैं, चार सौ अट्ठावन रन है, अट्ठावन का एवरेज है। तो गप्टिल का काफ़ी अच्छा यहाँ पे हेड टू हेड में रिकॉर्ड है और रिसेंट भी काफ़ी अच्छा है। चैड बॉब्स की बात करें, रिसेंट दोस्तों इनका काफ़ी खराब है, पर इनका हेड टू हेड में इनका भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा है, पंद्रह मैच में तीन सौ उन्नीस रन है, सत्ताईस का एवरेज है। तो हेड टू हेड में ये भी अच्छा करते हैं। मार्क चपमान का देखोगे तेरह मैच में दो सौ चार रन है, तेईस का एवरेज है, पाँच विकेट। तो मार्क चपमान का अगर आप लोग बैटिंग से देखोगे तो उतना अच्छा नहीं है, तेईस का एवरेज है, पर ये बॉलिंग भी करा रहे हैं, इस वजह से ये आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे। रॉबर्ट और डोनेल की बात करें, तेरह मैच में दो सौ बहत्तर रन है, चौंतीस का एवरेज। तो यहाँ पे रॉबर्ट का भी काफ़ी अच्छा है। बेन लिस्टर ने दस मैच खेले, तेरह विकेट है। तो यही प्लेयर है जिनका हेड टू हेड में अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। तो दोस्तों अब हमने इस मैच के बारे में सब कुछ जान लिया। अब हम लोग यहाँ पे अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है। पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो टेलीग्राम पर ही मिलेगी। तो जुड़ जाना, लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों अब हम अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग में मैंने यहाँ पे फिलहाल के लिए टॉम लाथम को लिया है। हालांकि जिसकी भी टीम पहले बैटिंग करेगी उसको मैं यहाँ पे लेके जाने वाला हूँ, क्योंकि जिसकी भी टीम पहले बैटिंग करेगी उसको यहाँ पे अच्छा खासा मौका मिल सकता है बैटिंग करने का। तो इस वजह से जिसकी भी टीम पहले बैटिंग करेगी मैं उसके साथ जाऊँगा। बाकी प्लेयर दोनों अच्छे, आप लोग जिसको लेना चाहो ले सकते हो। एम है स्क्वाड में है, पर चांसेस इसके ना के बराबर ना के बराबर है, नहीं खेलेंगे। बाकी यहाँ पे सी ब्रिक्स और क्यू सुंडे ये लोग अभी नहीं खेलने वाले क्योंकि स्क्वाड में ही नहीं है, तो इनके बारे में भी हम लोग यहाँ पे बात नहीं करते हैं। अब यहाँ पे हम चलते हैं बैटिंग सेक्शन में। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने मार्टिन गप्टिल को लिया है, अल्लन को लिया है, चपमान को लिया है। बाकी आपके पास निकोलस का ऑप्शन है, मैंने यहाँ पे इनको यहाँ पे फिलहाल ड्रॉप किया है क्योंकि हेड टू हेड में निकोलस का उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है, तो मैंने यहाँ पे इनको ड्रॉप करने का रिस्क लिया है। आप लोग सेफ जाना चाहो तो इनके साथ जा सकते हो। मैंने यहाँ पे ये नहीं लिया, मैंने यहाँ पे अलन को लिया है। इनके अलावा आर रॉक्स डोनेल, दोस्तों डोनेल भी एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं क्योंकि हेड टू हेड में अच्छा परफॉर्मेंस रहा और टी ट्वेंटी के अच्छे खिलाड़ी हैं, तो इनको भी मैं लेके जा सकता हूँ। फिलहाल के लिए मेरी टीम में जगह नहीं बन पाई है। मैंने यहाँ पे चपमान को लिया है, लोग ड्रॉप कर रहे हैं, पर दोस्तों प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वन डाउन पर बैटिंग करने आ रहे हैं और लास्ट मैच में तीन ओवर की इन्होंने बॉलिंग भी कराई थी, तो बॉलिंग ये फिर से करा सकते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने यहाँ पे इनको लिया है, आप लोग चाहो तो इनकी जगह निकोलस के साथ भी जा सकते हो। बाकी यहाँ पे सी बॉब्स का दोस्तों रिसेंट खराब है, प्लेयर अच्छे हैं, इनको आप लोग स्मॉल लीग जीएल दोनों में ट्रम्प पिक के तौर पर ट्राई कर सकते हो, क्योंकि चलेंगे तो जिस दिन चलेंगे काफ़ी अच्छा आपको करके देने वाले हैं। बाकी नीचे यहाँ पे अभी कोई नहीं खेलने वाला, तो इनके बारे में अभी हम लोग यहाँ पे बात नहीं करते हैं। तो फिलहाल दोस्तों मैंने यहाँ पे इन तीनों को पिक किया है। अब यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें तो ऑलराउंडर सेक्शन में दोस्तों आप यहाँ पे देखोगे मैंने यहाँ पे कॉली मकोंची को लिया है, रिपन को लिया है, मिचेल को लिया है। हालांकि दोस्तों मकेंची को मैं आफ्टर टॉस यहाँ पे ड्रॉप करने का रिस्क भी ले सकता हूँ। हालांकि ड्रॉप करना रिस्की जरूर रहेगा क्योंकि ये दो ओवर की बॉलिंग भी करा जाते हैं, पर दोस्तों इनका हेड टू हेड में काफ़ी खराब परफॉर्मेंस रहा है। हेड टू हेड में इनका सिर्फ दस का एवरेज है, तो इस वजह से मैं यहाँ पे इनको ड्रॉप करके जा सकता हूँ। सॉरी दोस्तों, तो मैं यहाँ पे मैं इनको आफ्टर टॉस यहाँ पे ड्रॉप कर सकता हूँ। जैसा मैंने आपसे बोला इनका मतलब हेड टू हेड में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है, बैटिंग से भी दस का एवरेज है और बॉलिंग से भी उतना खास कुछ है नहीं। हालांकि वन डाउन पे बैटिंग करने आ रहे हैं, दो ओवर भी आपको दे रहे हैं, तो लेना इनको सेफ रहेगा, आप लोग लेके जा सकते हो। मैंने भी फिलहाल के लिए इनको लिया है। बाकी रिपॉन इंपॉर्टेंट है, चार ओवर देते हैं, अच्छी हिटिंग भी करते हैं। डेरी मिचेल यहाँ पे मस्ट पिक रहेंगे, मैं ड्रॉप करने वाला नहीं हूँ, इंपॉर्टेंट है। फॉल्केस की बात करें, फर्स्ट बॉलिंग में दोस्तों डेथ में आते हैं, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी कर लेते हैं और रिसेंट में भी अच्छा किया, इनको आप लोग पिक करके जा सकते हो, फर्स्ट बॉलिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। सोलिया की बात करें, रिसेंट कुछ खास नहीं है, प्लेयर ये भी अच्छे, जीएल में जरूर ट्राई कर लेना। बाकी जिम्मी नीसम नहीं खेलेंगे, हरिसन उतने अच्छे हैं नहीं। बाकी यहाँ पे नीचे अभी कोई नहीं खेलने वाला, तो फिलहाल मैंने यहाँ पे इन तीनों को लिया है। बॉलिंग सेक्शन में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों मैंने लिस्टर को लिया है, हेनरी को लिया है, फंस को लिया है, फर्ग्यूसन को लिया। फर्ग्यूसन का भी सिलेक्शन देखोगे काफ़ी कम है क्योंकि रिसेंट इनका उतना अच्छा नहीं रहा है, तो अगर इनकी टीम दोस्तों बाद में बॉलिंग करे तो उस केस में आप लोग इनको ड्रॉप करके जा सकते हो। फर्स्ट बॉलिंग में इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि डेथ में आपको देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है क्योंकि देख दिख क्या सकते हैं, मतलब डेथ में कराते हैं, तो इस वजह से इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो इनको सेकंड बॉलिंग में आप लोग ड्रॉप कर सकते हो, फर्स्ट बॉलिंग में इनको लेना मेरे हिसाब से सही रहेगा। मैंने पिक किया, आप लोग रिस्क मतलब आप लोग सेफ जाना चाहो तो इनको ड्रॉप कर सकते हो, मैंने यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क लिया है। इनके अलावा एम राई फर्स्ट बॉलिंग में ये भी डेथ में आते हैं, तो इनमें से जिसकी भी टीम पहले बॉलिंग करे, यहाँ पे फर्ग्यूसन और रई में जिसकी भी टीम पहले बॉलिंग करे आप लोग उसको लेके जा सकते हो, क्योंकि जिसकी भी टीम पहले बॉलिंग करेगी वो डेथ में बॉलिंग कराएगा और डेथ में विकेट विकेट मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इनके अलावा अगर आप देखोगे विलियम और रुक का रुर्क का ऑप्शन है, जीएल में ट्राई कर लेना, ये भी एक अच्छे बॉलर है। बाकी यहाँ पे नीचे अभी कोई नहीं खेलेगा, तो आपके पास यहाँ पे इनके अलावा देखोगे तो डेलपॉट, डेलपॉट भी दोस्तों ऑप्शन है। डेलपॉट ने भी इस सीरीज में काफ़ी गजब का परफॉर्मेंस किया है, तीन मैच में सात विकेट निकाल चुके हैं, आप लोग पिक करके जा सकते हो, पर मैंने फिलहाल नहीं लिया है क्योंकि इस वेन्यू पे स्पिनर उतना अच्छा नहीं करते हैं, तो इस वजह से मैंने फिलहाल नहीं लिया है। बाकी आप देखोगे इनके अलावा यहाँ पे सोडी, तो सोडी भी आपके पास ऑप्शन में है, प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, अच्छे स्पिनर हैं, इनको आप लोग पिक करके जा सकते हो, ये कहीं भी विकेट लेके जा सकते हैं, क्वालिटी स्पिनर हैं, तो इनको आप लोग पिक करके जा सकते हो। हालांकि सेकंड बॉलिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो ऑप्शन आप देखोगे, ऑप्शन आपके पास काफ़ी सारे हैं, यहाँ पे डेलपॉट है, फर्ग्यूसन है, रई है, सोडी है, तो ऑप्शन काफ़ी सारे हैं, पर अभी हम यहाँ पे सबको नहीं ले सकते। तो फिलहाल दोस्तों मैंने यहाँ पे फर्ग्यूसन को ही लिया है। तो फिलहाल जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी की बात करूँ तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपनी कप्तानी फिलहाल के लिए यहाँ पे अपनी मिचेल को दिया है, वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पे चपमान को किया है। आप लोग इनको रिवर्स भी कर सकते हो, मैं भी कर सकता हूँ कि अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करेगी तो मैं हो सकता है कैप्टन इनको ही करके जाऊँ। तो यहाँ पे आपके पास जो सीबीसी के अदर ऑप्शन रहेंगे वो यहाँ पे आपके पास मार्टिन गप्टिल रहेंगे, जिस तरह का रिसेंट रहा है और अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, बड़े खिलाड़ी आप लोग इनको कर सकते हो। मकोंची भी अच्छे ऑप्शन है, काफ़ी ज़्यादा लोग इनको भी करने वाले हैं। हालांकि दोस्तों मैं शायद मकोंची को नहीं करूँगा क्योंकि इनको इनका हेड टू हेड में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है। तो आपके पास ये चार बेस्ट ऑप्शन है, आप लोग इनमें से जिसको करना चाहो कर सकते हो। फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे अपना कैप्टन यहाँ पे मिचेल को किया है, वाइस कैप्टन चपमान को किया है। अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोगों ने telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए thank you so much दोस्तों।